अम्यों में दावाद विदान सभा जो आ नाचे वारु में दावाद माजबूत में दावाद भारा घागे गीना गुजरा विदान सभानी भारत परश्ला समुम ऑरा घागे ये जाईकार पता मैं अभी परम भागे जाने रहां कि एक वरिष शांसर्प के एसेजिन हमर की होने वाली है एफे माहूं में हमें जब आजिर्वाद्याने पुदा रहे हैं मैं नत मत बाई ए अजे भिष्ठ मूटा थता एक योगी स्वरुपे आपन ने समने चुआ है महामदा पाथ नी जन्ता जनारदम ने वेरा राम राम संगठन में परमोग सी अजब सिंग दावी जी निलीस पठेल जी एमेंद्र पिनाकेन राजपूच जी दौलट सिंग दावी जी गौतम भाई चौहां जी नटवर सिंग चौहां जी रामण भाई गोहिल जी रामण सुप का मैं हिर्दे से अभिनंदन करता हूँ अभी मुझे यहां आकर के सिद्व बिनायक मंदिर में दर्शन करने का सोभाग या प्राप्त हुआ है और भाईयो बैनो इस खेड़ा जन्पद में ही डाकोर के पास रणचोड़ दास मंदिर है बगवान स्री कृष्ण द्वारिका धीस का मंदिर है बगवान स्री कृष्ण मथरा उत्तरब्रदेश और गुजरात की जन्ता ने उन्हें द्वारिका धीस मना दिया शेकड़ों वर्सों की दास्ता से भारत को मुक्त करने में युगदान दिया और गुजरात की धर्ती का कमाल है लोग पुरुस सरदार बलबही पटेल भी गुजरात की धर्ती पर पैदा होकर कि भारत गणराच्य का इतिकरों करते हैं दुनिया के सबसे लोग प्रियनेता भारत के सुस्सी प्रधान मंत्री से नरेंदर भाई मोदी जी भी गुजरात की धर्ती की माटी की दोन है भायो बेन, बैस्षिक मंचपराद भारत दुनिया की सबसे बड़ी अर्थे विवस्ता की रुप्य स्थापित हो रहा है हम सब जानते हैं जब देश वरत्मान में अपनी आजादी का अम्रित महद्सो मना रहा है और इससे बड़ा सोभाग्य क्या हो सकता है कि जब देश आजादी का अम्रित महद्सो मना रहा है उन इस्तितियों में जिस विरिटेन ने 200 वर्सों तक भारत पे सासन किया था आज वही भारत विरिटेन की अर्थ मिवस्टा को पचाड करके पाँच्वी बड़ी अर्थ मिवस्टा बना है यह भारत के लिए हर भारत वासी के लिए गौरव की बात है भायो बेनो आज बैस्विक मंच पर भारत की प्रतिष्टा बड़ी है दुनिया के वे बीस बड़े देश जिने जीट ट्वंटी के नाम पर संबोधित क्या जाता है जिनका दुनिया के असी फिस्टी संसादनों परदिकार है वे बीस बड़े देश आज प्रधान मंतरी मोधी जी के नित्रुत्तों में भारत अगले एक वरस तक उस जीट ट्वंटी के देशों का नित्रुत्तों करेगा आजादी के अमरित महत्साव पर इससे बड़ा स्वाग्या और क्या हो सकता है बायो बेनों आज भारत की सीमा सुरक्षित हुई है तो भारत के अंदर आतंगबाद, लकसलबाद, अलगाओबाद समात हुआ है आज गुजराद में दंगे और कर्फ्यू नहीं लगते, यह दंगा और कर्फ्यू यह कॉंग्रेस ने दिया था लेकिन भारती जनता पार्टी ने मोधी जी के नित्रुतों में गुजराद में सरकार गठित होते ही दंगा और कर्फ्यू सदेव के लिए समाप्त कर दिया कर्फ्यू पे कर्फ्यू लगया आज भाईो बैनो कर्फ्यू नहीं लगता दंगे नहीं होते आज गुजरात में विकास होता है सोमनाद का मंदिर का पुन्ड़क धार हो करके बगवान सोमनाद का भब्य परीशर बनकर के तयार होता है त्वार का धाम भब्य सुरूप लेता है मां अम्बा का धाम भब्य सुरूप लेता है और गुजरात एक बार फिर से भारत के गौरव का प्रतीग बन जाता है वायो बैनो आपने देखा होगा करोना कालखंड में संकर्थी पुरी मानवता के सामने पुरी दुनिया पस्त थी करोना के सामने लेकिन प्रदान मंत्री मोधी जी के नित्रतों में करोना कालखंड के दोरान एक-एक मंत्र प्रदान मंत्री मोधी जी का एक-एक मंत्र भारत की 135 करोड जनमानस को बचाने के लिए महत्तपुर्ण सावित वा उना ने एक-एक मंत्र दिया जान है जहान है जीवन और जीविका को बचाने के लिए जहां बिमार वहीं उपचार का मंत्र दिया और फिरी में टेस्ट फिरी में उपचार पिरी में वैक्सीन और फिरी में हर गरीब को रासन की सुवथा का लाप भी को प्रधाननक्री मोदीचे ने लिया एड़वल इंजन की सरकार का कमाल था भायो बेनों अगर कॉंग्रेस की सरकार होती वैक्सीन को ये लोग मार्केट में बेस देते और गरीब का रासन खा जाते है किसी गरीब को रासन नहीं मिलता किसी को फ्री में वैक्सीन नहीं मिलता अगर कॉंग्रेस होती तो लेकिन मोदी जी ने एक एक ब्यक्ति के जीवन की रक्सा की एक और करोना जैसी महामारी का सामना किया दोसरी और पांसो वर्सों कंदेजार समाप्त हुआ अयोध्या में राम मंदिर का निर्मान का कारे भब्य रूप में आगे वड़ चुका है न यूद्या भब्य रूप में योध्या में भग्वान राम का मंदिर बन करा है 2023 के अंत में जब भग्वान राम का भब्य मंदिर बनेगा और राम लला अपने भब्य मंदिर में विराजमान होंगे तो युद्ध्या में बख्वान राम का भव्य मंदिर भारत के गौरव का प्रतीक राष्ट मंदिर के रूप में प्रतिश्थित होगा हर भारत वासी को गौरव के निजोति करनी चाहिए प्रवान मंतरी मोदी जी के नितरत में कासी विश्णा धाम भव्य रूप ले चुका है उसेन में आप जाएंगे महाकाल का महालोब भव्य रूप राप्त कर रहा है और उत्राखन में आप जाये केदारपुरी और बत्रीना धाम एक नए सुरूप में दुनिया के सामने प्रतिश्थित हो रहा है ये प्रवान मंतरी मोदी जी की परिकलपना को साकार रूप प्रस्तुत करनी की उनके अद्वुच्छंता का प्रदर्शन करता है और भाईो बेनो यहीं नहीं कॉंग्रेस ने आतंग बाद दिया था कस्मीर में धारा 370 लगा करके और प्रदान मंतरी मोदी जी और ग्राह मंतरी अमिज साजी ने धारा 370 को सबेव के लिए समाप्त करके आतंग बाद की पाद पर अंतिन की ठोकने का कामदी किया है अज मैं आपकी पास आयों कहने के लिए मुझे एक बात बताईए क्या कॉंग्रेस कस्मीर से धारा 370 हटाती और अगर कस्मीर से धारा 370 नहीं हटता तो भाईयो बेनो आतंग बाद भी समाप्त नहीं होता विकास बादित होता वहन बेतिया सुरक्षित होती ब्यापारियों का ब्यापार प्रढवित होता कोई नया निवेस नहीं होता तो नौज़मानों को रोजगार नहीं मिलता नौज़मानों को नौक्रियो रोजगार नहीं मिलता तो एक प्लाइन करते और इसी को प्लाइन को कहते है ब्रेन ड्रेन एक ही यानि एक ही चोट से सारी बिमारियों का समाधान कर दिया कस्मीर से 13370 को हटा करके किया कॉंग्रेस करती क्या कॉंग्रेस कासी में कासी में कासी बिश्वनादाम का निरमाण कर पाती भायो बेनो, कॉंग्रेस ना आपके संकट में सयोगी बन सकती है करोना कालखंड में ये दोनों भाई बहुन कहीं दिखाई दे रहे थे का कहीं नजर आ रहे थे आज में नहीं आ रहे हैं नहीं दिखाई दे रहे होंगे आपने देखा होगा भारत जुड़ो अंदोलन चला रहे हैं भारत जुड़ो यात्रा चला रहे हैं लेकिन भारत जुड़ो कैसे चला पा रहे हैं देख रहे होंगे उनके मंच पर रास्त गान के ले खड़े होते हैं कि यो लोग बोलते कुछ और कुछ और है लेकिन भारतिया चन्ता पारटी प्रंहीं जी के नित्ट्टों में जो बोलती है वही करती है जो करती है वही बोलती है और यही कारण है कि देश के अंदर विश्वास के प्रफीक के रूप में मोदी जी आज पूरे भारत के 135 करोड लोगों के नाड़ने बने हुए हैं उनके विश्वास के प्रफीक बने हुए हैं देश की जंता जानती है मोदी बारत शुरक्षित है बारत सम्रिदी की और पसर हो रहा है और इसी ले लगातार हर चुना भारतिये जन्ता पार्टी जीत रही है उत्तर्ब्रेस में 403 विधान सबा है पचीस करोड की आबादी है और कॉंग्रेस कितनी सीड जीती है दो राम नाम सत्य है के लिए चार अग्मी चाईए होते हैं और भाईयो बेनो कॉंग्रेस के पास वा मातर दो सीट है और इसलिए भाईयो बेनो जब उत्तरब्रदेश ने कॉंग्रेस को समाप्त कर दिया सबी लोग तयार हैं आप सभी लोग इस बारे में सेमत हैं तो मैं आप सब से इस बारे में पील करूंगा कि आप सभी लोग अगर प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रुतों में गोसा हैं तो आप सभी भारती जनता पार्टी के प्रत्यासिसी अर्जुन सिंग चोहान को भारी बहमत्सी विजेही बनाने में पना युद्दान देंगे सभी लोग सेमत हैं तो आप सभी मेरे साथ अपना दोनों हाद पा करके उन्हें अपना समर्थ हम देंगे मेरे साथ बोलेंगे भारत माता की भारत माता की भारे स्री राम युझ भार पार में राम आप जोई रहाचो आजे मेहमदावाद मां जंगी सभा योगी जीए योजी चे क्यों समर्थन लें आप जोई रहाचो आजे मेहमदावाद विधान सभा नों मेदवारतरी के मने विशेश आसीरवाज आपपा इंदु हदे समराट उत्तरप देशना मुख्य मंद्रिसी योगी आदितने लाज्जी जंगी सभा ने सम्भूदी आप जोई रहाचो आँ दस जारती वद्दू जनमेदनी नों आ सभा सम्भूदन थेऊ छे डबल एंजीन सरकारे नादरनीय मुदी सभी संकल्प करें चे आउखते तमाम रेकोडों ब्रेक थवाना चेविटते मारा मजबूत मेंदावाद मा मजबूती थी फरिवार डबल थी उकवर लीड़ थी आम मेंदाद विद्दान सभा हमें जीती शू आखी टीम नों संकल्प छे और जे विशरस योगी जीन आसिरवाद मढ़्या चे तकस आम अद्धी पार्टी पनावकते मेदन मा यह सू के सो आम अधी पार्टी जो आईना रूपोन के खबर नखी थी फरिवाद में जीती शू अने भारत मातों जेगोश करवा अने तामारू रेकोर्डिंग तमारू कुदू रिपोर्डिंग करवा तमें आठमी दारी के अढ़िव आगे उन तमने आमंत्रन आपूछू जीती शू